काबुल एअपोर्ट पर गुरुवार को हुए दो आत्मगाती बम धमाकों के बाद अमेरिका ने शुकृवार को नया अलर्ट जारी किया है अमेरिका ने आशंका जाहिर किये कि आतंकी कार बम से जल्द ही एक और धमाका कर सकते हैं American Broadcast Company के मताबिक काबुल एयरपोर्ट के नॉर्थ गेट पर कार बम से ब्लास किया जा सकता है खूफिया एजिंसियों से मिली जानकारी के बाद अमेरिका ने काबुल में अपने सेनिकों वर नागरिकों को अलर्ट कर दिया है वहीं गुरुवार को अफगानिस्तान का काबुल दो बम धमाकों से देहल गया था काबुल एयरपोर्ट के बाहर दो आत्मगाती हमले में 72 लोगों की मौत हो गई थी जबकी 143 लोग घायल हुए पेंटागान के सुरक्षा अधिकारी के मुताबिक एस आतंकी हमले में 13 अमेरिकी सेनिकों की जान गई है और 18 घायल हुए है काबुल धमाके पर अमारिकी राष्ट्रफती जो बाइडन ने कहा कि जिसने भी इसे अंजाम दिया है उसे हम माफ नहीं करेंगे ना ही उसे भूलेंगे शुरुवात से ही इन बमधमाकों के पीछे आतंकी संगठन IAS Islamic State का हाथ होने की बात सामने आ रही थी और देर रात उसने इसकी जिम्मिदारी भी ले ली थी वही काबुल में हुए बमधमाकों में 12 अमारिकी सेनेकों की मौत हो गई है वही 18 से अधिक घाल है जिसके चलते इन शहीदों के सम्मान में 30 अगस की शाम तक अमारिकी जंडा जुका रहेगा